चलिए भाई अपने ना tailwind के हम एक और सेशन में चलते हैं, Layout. Layout बेसिकली ना मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है भाई हमारा। Layout आपको थोड़ा सा गौर से देखना चाहिए और भैया पढ़ना चाहिए। Layout बेसिकली क्या करता है, ये ना सारी tailwind की जो मिक्सर्स क्लासेस है, जो हमारी क्लासेस है, जो हम Layout अपना बनाएंगे, वो सारी चीज़ें यहाँ पे यूज होती हैं। जैसे Layout में फर्स्ट हमारा आता है एस्पेक्ट रेशियो। एस्पेक्ट रेशियो क्या होता है भाई? देखो, जो हम एस्पेक्ट रेशियो ऑटो डिफाइन करते हैं CSS में, और aspect ratio one by one and sixteen by nine. जैसे हम कोई इमेजेस लेके आते हैं, इमेजेस के डालते हैं, उसके ऊपर क्लासेस इंप्लीमेंट करते हैं, तो ये क्लासेस ऑलरेडी tailwind आपको प्रोवाइड करता है। एस्पेक्ट ऑटो के लिए आप ऑटो यूज करोगे, और भाई रेशियो वन बाई वन है तो आप स्क्वायर यूज करोगे, और एस्पेक्ट वीडियो, वीडियो के लिए हम सिक्सटीन पॉइंट नाइन यूज करते हैं, और ये स्क्वायर, इसने इसका नाम ही डिफाइन कर दिया है यहाँ पे। जैसे यहाँ पे वीडियो है, वीडियो को इसने क्या डिफाइन किया, आई फ्रेम में फुल दे दिया, एक्सपेक्ट वीडियो, वीडियो यानी कि सिक्सटीन पॉइंट नाइन के रेशियो में वीडियो प्ले होएगी। इसका इसने, अ, हाइट डिफाइन कर दी यहाँ पे, जितनी इसकी बिट्स होगी उसके अकॉर्डिंग ये उसकी हाइट ले लेगा। ये है भाई यहाँ पे एस्पेक्ट रेशियो। और एस्पेक्ट रेशियो जो है वो भाई कॉमनली जो लेटेस्ट ब्राउज़र है वो सपोर्ट करेंगे, बट यहाँ पे इसने लिखा हुआ कि एस्पेक्ट रेशियो ब्राउज़र जो utility है जो नेटिव अभी aspect ratio which was not supported in Safari until version 15, until Safari 15 is popularise Tailwind aspect ratio plugin is a good interactive. तो भाई ये ओवर के साथ काम करता है हमारा, अदर स्टेट के साथ काम करता है, मीडिया क्वेरी में आप इसको डाल सकते हो। तो ये ना मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है। और आपने इसको एस्पेक्ट रेशियो, अगर आपने कुछ सिनेरियो चेंज करना हो तो आप एक्सटेंड के अंदर जाके एक्सटेंड रेशियो नाम से डिफाइन कर सकते हो, आप इसको चेंजेस कर सकते हो। ये हमारा था भाई। और आप इसको एज ए इनलाइन के थ्रू भी डिफाइन कर सकते हो कि आपको कितना रेशियो में डिफाइन करना है एस्पेक्ट के साथ। नेक्स्ट हमारा आता है कंटेनर, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो कि हम अपने एच टी एम एल में यूज करते हैं। कंटेनर बेसिकली जो भी हम अपना वेब पेज क्रिएट करते हैं उसके ऊपर एक हमारा पेरेंट होता है, तो कंटेनर की हमें कितनी विड्थ डिफाइन करनी है। हम क्या करते हैं, कंटेनर की ऑटो विड्थ भी डिफाइन करते हैं जो कि हंड्रेड परसेंट होती है, जो कि फ्लेक्स विड्थ होती है। फिर हमारी मीडिया क्वेरी आती है भाई एस एम छः सौ चालीस, मैक्स विड्थ छः सौ चालीस तक हमारा काम करेगा। एम डी है seven sixty eight pixel, max width आपका सेवन सिक्सटी एट में जाएगा। एल जी आपका एल जी में एक हज़ार चौबीस है, एक्स एल है बारह सौ अस्सी, और बहुत आपकी लार्ज मॉनिटर स्केल पर आप अगर प्रोजेक्ट के साथ देख रहे हो तो आपको पंद्रह सौ छत्तीस एक्सपेक्ट रेस है, वो आपका टू एक्सएल में काउंट होएगा। तो अभी यूजिंग कंटेनर हम कैसे यूज करते हैं, तो आपकी क्लास लगा दी आपने, कंटेनर लगा दी, मैक्स आपकी ऑटो, तो ये ऑटो विड्थ आपकी आ गई, ठीक है भाई। तो यहाँ से आप यहाँ पे विड्थ डिफाइन कर सकते हो। उसके अंदर पी एक्स फोर है, पी एक्स फोर बेसिकली क्या होता है, हमने पैडिंग पढ़ा था, ठीक है, तो ये आपकी पैडिंग ले ले, ले लेगा और जेंटिकली फोर एंड फोर।
उसके बाद भाई रिस्पेक्टिव वर्जन एम डी, यानी कि एम डी यानी कि जो ऊपर यहाँ पे इसने डिफाइन किया ना कि एम डी, एम डी मीन्स क्या है, यानी कि मैक्सिमम विड्थ मेरी 768 होनी चाहिए, वो क्लास यहाँ पे ये डिफाइन कर रहा है। यानी कि अगर आपने इसके अंदर ही रिस्पॉन्सिव क्लास डिफाइन करनी हो तो आप एम डी डैश कंटेनर की मेरी कंटेनर हो M D max auto, max auto के साथ, full width fluid until the M D break point then lock to container. Same भाई आप इसको ना जाके कुछ आपने चेंजेस करना हो Tailwind की कॉन्फ़िगरेशन में आप आगे चेंज कर सकते हो, ठीक है भाई। डिफ़ॉल्ट करना है, R E M, S M S करना है, पैडिंग करना है, आपने एक एक्स्ट्रा कुछ डिफाइन करना है इसमें। नेक्स्ट हमारा Layout के अंदर आता है कॉलम्स। कॉलम्स भी हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि मुझे कितने कॉलम्स ऐड करने हैं। Column 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, उसका भाई थ्री एक्सएल है, टू एक्सएल है, XL, L G, XL, two XL, three XL, four XL, five seven XL तक, ठीक है। Adding base on the column, जैसे कि आपको यहाँ पे डिजाइन पे दिख रहा होगा इसने कॉलम 3 यूज किया। कॉलम 3 का मतलब इसके अंदर 3 कॉलम्स जाएंगे और 3 कॉलम्स के अंदर से क्या क्या इमेजेस डिफाइन कर रखी हैं। फुल विड्थ, एस्पेक्ट वीडियो, जो कि ऊपर हमने एस्पेक्ट वीडियो रेशियो देखा था स्क्वायर, तो आपकी स्क्वायर में। तो ये सारी बेसिकली आपको कितने कॉलम्स लेने हैं, कॉलम्स आप डिफाइन करोगे वो आपकी आ जाएगी। उस देखो ये ना बेसिकली इसमें ना काफ़ी सारी चीज़ें हैं, जैसे आपकी टू एक्स है, थ्री एक्स है, फोर एक्स है, वो सारी आपकी मैक्स डिवाइस विड्थ के साथ। वीडियो आपकी स्क्वायर है, मतलब कि एक्सपेक्ट रेशियो आपको वीडियो चाहिए स्क्वायर का चाहिए, वो सब आप डिफाइन कर सकते हो इसके अंदर। गैप 8, यानी कि बीच में जो आपका एक गैप आ रहा है, दो आपने एलिमेंट लिखा, दो एलिमेंट के बीच में जो गैप होगा वो कितना होगा, गैप 8, ठीक है। सेम आपका ओवर फोकस कंटेनर है, मीडिया क्वेरी में भी आप इसको चेंज कर सकते हो। नेक्स्ट हमारा आता है break after. Break after basically क्या होता है कि ब्रेक जो आफ्टर आपका ऑटो होता है, ब्रेक आफ्टर आप अवॉइड डिफाइन जो आप करते हो, ऑल डिफाइन करते हो, तो वो आपके Tailwind में CSS में किस नाम से आपको मिलेगा। Break dash after dash avoid, अगर आपने अवॉइड यूज करना है, ऑल यूज करना है, तो break dash after dash alls columns. तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ हैं, उसमें आप ओवर को यूज कर सकते हो, फोकस में यूज कर सकते हो, मीडिया क्वेरी में लगा सकते हो। सेम आपका नेक्स्ट हमारा आता है ब्रेक बिफोर। ब्रेक बिफोर भी आपका सेम जैसे ब्रेक आफ्टर काम करता है, यहाँ पे आपकी क्लासेस चेंज हो जाती है, जहाँ पर आप आफ्टर लिखते हो यहाँ पर आपका बिफोर आ जाता है। सेम आपकी क्लासेस वही चलेंगी लेफ्ट राइट कॉलम्स के साथ। और भी सेम इसको आप इसको over focus and other state के साथ डिफाइन कर सकते हो और मीडिया क्वेरी में भी आप यूज कर सकते हो। नेक्स्ट हमारा आता है भाई break inside. Break inside basically क्या है ना कि ब्रेक इनसाइड जो आप प्रॉपर्टीज इसमें डिफाइन करते हैं, auto, avoid, avoid page, avoid columns, तो ये आपकी ब्रेक इनसाइड अवॉइड कॉलम, तो भाई ये सारी क्लासेस आप यूज करोगे।
ठीक है। तो ना देखो ये जब आप कर, करोगे ना, करते करते सारी क्लासेस हमें ऑटोमेटिकली पता हो जाती हैं। क्या होता है जब आप जो आप देखो, आप एग्जाम्पल तौर हो कि आपने सी एस एस लिखी है, सी एस एस राइट किया, तो सी एस कभी आपने याद नहीं रखी है। सी एस एस हमें करते करते ही हमारे दिमाग में बैठी है कि भी क्लासेस की ये प्रॉपर्टीज होती हैं, पैडिंग ये होता है, मार्जिन, डिस्प्ले एक्सेट्रा। तो ये जैसे आप टेलविंड इस्तेमाल करोगे, यूज करोगे अपने एक सिंगल प्रोजेक्ट में ही, तो आपके सिंगल प्रोजेक्ट में आपको सारी क्लासेस याद हो जाएगी जो मोस्टली हम यूज करते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है बॉक्स डेकोरेशन ब्रेक। सेम वही है भाई, आपने बॉक्स डेकोरेशन ब्रेक क्लोन करना है, स्लाइस करना है, तो आप इसकी classes box dash decoration dash clone है और डेकोरेशन डैश स्लाइस आपका स्लाइस आ जाएगा। जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है hello words and hello world box decoration के साथ। सेम आपका ये और में यूज कर सकते हो आप, मीडिया क्वेरी में यूज कर सकते हो। नेक्स्ट हमारा आता है box sizing. Box sizing most important thing है जो आपको पता होना चाहिए। बॉक्स बॉर्डर क्या होता है, बॉक्स कंटेन क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए। बॉक्स मॉडल ये आपका मोस्ट इंटरव्यू क्वेश्चन भी है सी एस एस के अंदर। तो अगर आपको box sizing border box define करना है तो आप बॉक्स डैश बॉर्डर डिफाइन कर सकते हो। Box sizing content box define करना है तो आप बॉक्स डैश कंटेंट डिफाइन कर सकते हो। यानी कि यहाँ पर आपका बॉक्स है और आपकी फर्स्ट प्रॉपर्टीज है, वो आप यूज कर सकते हो। इसने यहाँ पे आपको हाईलाइट करके एग्जाम्पल के साथ भी दिया हुआ है। आप इसको ओवर के साथ यूज कर सकते हो, मीडिया क्वेरी में यूज कर सकते हो। नेक्स्ट हमारा आता है डिस्प्ले। डिस्प्ले आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आपको डिस्प्ले नहीं पता तो भाई आप सी एस एस में काम नहीं कर सकते, ठीक है। डिस्प्ले प्रॉपर्टी जैसे आपकी ब्लॉक होती है, inline block, inline block, inline flex, inline flex table, inline table, table caption, table cell, table column, group, table row, row root, grid, inline grid, contents, list item, none, display. ये डिस्प्ले प्रॉपर्टी अगर आप इंटरव्यू दे रहे हो और आप उसमें सी एस एस के लिए भी आपको लगता है कि भी आप काम कर रहे हो या आपसे काम करवाया जाएगा, तो डिस्प्ले प्रॉपर्टीज़ तो आपको हमेशा पूछी ही जाएंगी कि भी दोनों प्रॉपर्टीज़ में क्या डिफरेंस, जैसे इनलाइन है, इनलाइन ब्लॉक है, दोनों में क्या डिफरेंस होता है। और अगर हम टेलविंड यूज़ करते हैं, मान लो मैंने डिस्प्ले ब्लॉक करना है तो आप डायरेक्ट ब्लॉक करोगे या इनलाइन ब्लॉक प्रॉपर्टी यूज़ करोगे, inline flex, inline flex table, यानी यहाँ पे इसने क्या किया है, डिस्प्ले की जो वैल्यू है वो इसने एज ए क्लास के नेम पे यूज किया है यहाँ पे। तो ये सिंपल से हमें याद हो जाएंगी, ठीक है भाई। नेक्स्ट हमारा आता है ब्लॉक एंड इनलाइन। भाई ब्लॉक एंड इनलाइन इसने डिफाइन कर दिया, यहाँ पे इनलाइन ब्लॉक करना है, क्लासेस आप कर सकते हो। तो भाई सेम आप ना यहाँ पे ये ओवर पे इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। कोई आपने मीडिया क्वेरीज में इस्तेमाल करना हो आप वहाँ पे यूज कर सकते हो। <clears throat> जैसे देखो फोटो और नेम के साथ इनलाइन के साथ यहाँ पे डिफाइन कर दिया इनलाइन फ्लेक्स।
नेक्स्ट हमारा था फ्लोट। भाई फ्लोट तो सबसे बेस्ट है मेरा, ठीक है, सबका ही बेस्ट है भाई। फ्लोट लेफ्ट करो, राइट करो, नन करो, अपना कंटेनर सेट, बाकी जनता जाए कुछ, ठीक है <laughs> कह सकते भाई, ठीक है। फ्लोट लेफ्ट करना है, लेफ्ट हो गया, राइट करना है, राइट कर दिया, अरे ये तो प्रॉपर्टी है, सिंपल है भाई, इसमें बताने लायक कुछ नहीं है भाई, ठीक है, वो सब आपको पता है। अगर आप ये चीज़ देख रहे हो तो आपको फ्लोट को तो भाई सारा पता है, ठीक है। बस फ्लोट की प्रॉपर्टी याद रखा भाई, फ्लोट डैश राइट है, फ्लोट डैश लेफ्ट है, फ्लोट नन है, बस खत्म, क्लियर। फ्लोट को क्लियर करने के लिए आपको लेफ्ट क्लियर करना है, राइट क्लियर करना है, बोथ क्लियर करना है, नन करना है, तो यहाँ पे ये प्रॉपर्टी सेम वो यूज की हुई है। तो ये भाई आपको पता है, कंफर्म पता है भाई, पूरा डीपली में पता है, ठीक है। आइसोलेशन, आइसोलेशन भाई ये नया है, क्या है? Isolation, isolation, isolation auto. Use the isolation and isolation auto utilize to the control whether an element should explicitly create a new static context. ठीक है भाई, ओवर के साथ आप यूज कर सकते हो, क्वेरी के साथ भी। ऑब्जेक्ट फिट, हाँ भाई ऑब्जेक्ट फिट आपका मेन, मेन फोकस है, जो ये आपको कंपन पता होना चाहिए ऑब्जेक्ट फिट क्या होता है, ठीक है। Object fit basically content, content को कवर करना, फिल करना, नन करना, स्केल डाउन करना, उसकी क्लासेस यहाँ पे Tailwind हमें क्या प्रोवाइड करता है, object dash content, object dash cover, cover के लिए, ऑब्जेक्ट डैश फिल, फिल के लिए, ऑब्जेक्ट नन, नन के लिए, डाउन के लिए, object scale dash down. Resizing a container, तो आप रिसाइजिंग ऑब्जेक्ट कवर, ठीक है भाई, यानी कि कवर बेसिकली जो आपका एक कंटेनर में इमेज आ गया उसको पूरा कवर करने के लिए। तो ये भाई इसको आप ओवर के साथ यूज कर सकते हो और मीडिया क्वेरी के साथ। फिर नेक्स्ट आता हमारा था भाई ऑब्जेक्ट पोजीशन। तो भाई ऑब्जेक्ट पोजीशन वही है आपका बॉटम सेंटर लेफ्ट राइट, तो ऑब्जेक्ट के साथ left right left bottom top right top इसने यहाँ पे डिफाइन किया हुआ है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, बॉटम आ गया, सेंटर आ गया, टॉप आ गया, ये आ गया, बॉटम आ गया, राइट आ गया, मेरे ऑब्जेक्ट राइट बॉटम आ गया। तो आप इसको भी कॉन्फ़िग में जाके चेंज कर सकते हो, मीडिया क्वेरी के थ्रू यूज कर सकते हो, और भाई ओवर के साथ भी यूज़ कर सकते हो। और भाई मोस्ट है सबसे सबका इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट हमारी आती है भाई इसमें ओवरफ्लो प्रॉपर्टी। ओवरफ्लो प्रॉपर्टी भाई सबको पता है, सबने काम किया हो भाई। ओवरफ्लो हमारा ऑटो होता है, हिडन होता है, clip, visible, scroll, overflow Y से स्लोर करना है, एक्स से करना है, वाई से करना है, हिडन करना है। तो इसकी प्रॉपर्टी Tailwind हमें क्या प्रोवाइड करता है, overflow auto, overflow hidden, clip, visible, overflow scroll, overflow X Y auto hidden, ठीक है भाई, ये सारी में प्रोवाइड करता है। हम इसको यूज करते हैं कि भी एक डिव के अंदर कोई दूसरा डिव आ रहा है, टेक्स्ट आ रहा है, उसको ओवरफ्लो बाहर नहीं दिखाना हमें, उसके लिए हम यूज़ करते हो भाई। आप यूज़ कर सकते हो, ये सिंपल है, कोई ज़्यादा बड़ा बताने की जरूरत नहीं है भाई, इसमें सबको पता है ओवरफ्लो प्रॉपर्टीज़, आपको ही पता है आई थिंक।
नेक्स्ट हमारा आता है भाई over scroll behaviour. Overflow scroll behaviour क्या करता है हमारा, ओवर स्क्रॉल बिहेवियर ऑटो करना है तो हमें over scroll dash auto class मिलती है टेलविन में। एक्स वाई सेम हमारा जैसे ओवरफ्लो काम करता है सेम हमारा यही काम करता है भाई। ओवरफ्लो क्लासेस हमें मिलती है overflow dash Y dash auto. इसके भी यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिखी हुई है, when overflow control to prevent scrolling into the target area from triggering scrolling into the parent element but preserve bounce effect when scrolling past and end of the container into operating statement what the support it's. ठीक है भाई, ये मेरा कंटेनर, कंटेनर के साथ ओवरफ्लो स्क्रॉल नन करता हूँ तो भाई मेरा ये आता है, ठीक है, और इसके बाद मेरा ये जाता है इसके कंटेनर्स के अंदर। तो इसे भी भाई ऑटो स्क्रॉल बिहेवियर प्रॉपर्टीज़ आप इस्तेमाल यूटिलाइज कर सकते हो। आप इसको सेम ओवर के साथ इस्तेमाल कर सकते हो, मीडिया क्वेरी के साथ कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट हमारा आता है पोजीशन। भाई पोजीशन तो आपको ज़रूर आनी चाहिए, अगर पोजीशन नहीं आती तो आप सीएसएस में कुछ नहीं कर सकते यार। पोजीशन भाई मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है। पोजीशन स्टेटिक क्या होती है, फिक्स क्या होती है, एब्सोल्यूट, रिलेटिव, स्टिकी। इसने सिंपल डिफाइन किया टेलविन ने कि आप डायरेक्ट स्टेटिक यूज़ कर लो, फिक्स यूज़ कर लो, एब्सोल्यूट, रिलेटिव, स्टिकी। और मैं एज्यूम करता हूँ सबको पता है भाई यहाँ पे जो वीडियो देख रहा है कि पोजीशन क्या होती है, कैसे हमारी काम करती है, फिक्स क्या होती है, पोजीशन एब्सोल्यूट क्या होती है, रिलेटिव क्या होती है। कंफर्म है भाई, मुझे सबको पता है, ठीक है। तो अभी सेम इसने यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है, बताया हुआ है, तो यार भाई बताने का मतलब नहीं, आपको पता है, ठीक है। हाँ सेम भाई इसने यहाँ पे आप ओवर पे इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है, और मीडिया क्वेरी में इस्तेमाल कर सकते हो भाई। नेक्स्ट हमारा आता है टॉप लेफ्ट राइट बॉटम। ये कहाँ यूज करते हैं हम, आपको पता है, हम पोजीशन के साथ यूज करते हैं। ये आपने फिक्स यूज कर रखी है, एब्सोल्यूट यूज कर रखी है, तो आप वहाँ पे ये यूज कर सकते हो। टॉप लेफ्ट राइट बॉटम, उसके अगेंस्ट कौन सी क्लास डिफाइन कर रखी है वो आपको टेलविन ने यहाँ पे प्रोवाइड कर रखी है। टॉप जीरो यानी कि टॉप जीरो, ठीक है। तो भाई इसकी क्लास की बहुत ही बहुत लंबी है भाई लिस्ट को, यार इसका नंबर्स में डिफाइन होता है ना भाई, इसलिए। तो देख सकते हो आप यहाँ पे आप डिफाइन कर सकते हो, देखो इसने सिर्फ ना एब्सोल्यूट पोजीशन के साथ इसने यूज किया, left zero, top zero, height, weight six सब डिफाइन किया हुआ है। तो लेफ्ट हो गया हमारा, टॉप हो गया, राइट हो गया, बॉटम हो गया, डैश के साथ, इनसाइड के साथ, इंसेंट, तो ये सब आप यूज कर सकते हो भाई, ठीक है। जैसे हम क्रॉस आइकन यूज करते हैं, हमने पॉपअप डिफाइन किया, पॉप में क्रॉस आइकन बाहर निकल गया, लेफ्ट से कितना जाना है, टॉप से कितना रहना है, राइट से कितना है, वो सब हमें पोजीशन के लेफ्ट, टॉप और राइट प्रॉपर्टीज़ में डिफाइन करते हैं। कहीं हमारा बॉटम है, बॉक्स है, नीचे निकालना है कंटेनर, तो हम यहाँ पे यूज करते हैं।
सेम आप इसको भाई ओवर के साथ भी यूज कर सकते हो और कॉन्फ़िग में भी आप इसको अपनी अकॉर्डिंग टू चेंज कर सकते हो। नेक्स्ट हमारा आता है विजिबिलिटी। विजिबिलिटी क्या होता है भाई, आपको पता है, या हमारा इंटरव्यू क्वेश्चन भी है। विजिबिलिटी बेसिकली क्या होता है, जो आपका टेक्स्ट होता है उसको आपने विजिबल कराना है, हिडन कराना है, कोलैप्स कराना है, बस आपका स्पेसेस वहीं रहेगा। तो ये हमारा विजिबिलिटी है बस, और कुछ नहीं है। इसको आप ओवर के साथ यूज़ कर सकते हो और भाई मीडिया क्वेरी में। नेक्स्ट हमारा था जेड इंडेक्स। भाई जेड इंडेक्स के लिए ना कई बार तो ऐसा बग आता है कि भाई सब कुछ भूल जाते हैं, लेकिन जेड इंडेक्स पता चलता है यार ये तो जेड इंडेक्स का बग था भाई। एक आपकी लेयर आ रही है, लेयर के ऊपर दूसरी लेयर आ रही है, बॉक्स आ रहा है, बॉक्स आपका दिखाई नहीं दे रहा, कंटेनर हो रहा है। तो कई बार ये ना लाइव बग बहुत आते हैं जेड इंडेक्स से रिलेटेड, क्योंकि हम हमें आपके एक एलिमेंट आया भाई इसको सबसे ऊपर दिखाना है, ट्रिपल नाइन डिफाइन कर दिया भाई, जो होगा देख लेंगे बाद में। <laughs> फिर एक और <laughs> पॉपअप आया भाई इसको भी टॉप प्रायोरिटी पे लेना, सबसे ऊपर दिखाना, उसको भी हमने डिफाइन कर दिया। अब जब दोनों पॉपअप कोलैप्स करते हैं, कौन ऊपर जाएगा कौन नीचे जाएगा, अब हमें जेड इंडेक्स वैल्यू हमारी ज़्यादा होती है, उसको हम चेंज करते हैं फिर भाई डिपेंड ऑन द हमारे रूल और लॉजिक के साथ। और भी जेड इंडेक्स का सिंपल है, इसने जेड के साथ क्लास दी ताकि आपको पता चल जाए जेड का मतलब जेड इंडेक्स है, इसमें बात खत्म भाई, ठीक है। देखो जैसे दिया ना वन के अंदर, टू के अंदर, थ्री फोर फाइव के अंदर सारा सब कुछ ऊपर जा रहा है, यानी कि फाइव की ज़्यादा हमारी है, फिर फोर की, थ्री की, टू की, वन की। तो अभी जेड इंडेक्स बेसिकली प्रॉपर्टी आप इसको कस्टमाइज़ कर सकते हो, ओवर के साथ लिख सकते हो और मीडिया क्वेरी भी लिख सकते हो। इतना ही था भाई Layout का हमारा फंक्शन। तो अभी Layout हमारा मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक था। I hope आपको पसंद आया होगा। तो भाई एक बार आप ट्राई करना। ऑलमोस्ट भाई हमने tailwind css का सारे क्लासेस कवर कर चुके हैं और आपको बता दिया कि Tailwind की कॉन्फ़िगरेशन कैसे करते हैं, हम इंस्टॉल कैसे करते हैं। तो भाई आपके मन में अगर कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। इससे रिलेटेड कुछ और आपके पास है सजेशन तो आप मुझे देना, मैं उसको इम्प्लीमेंट करूँगा। आपका धन्यवाद भाई, आपने वीडियो देखी, अगर अच्छी लगी हो तो भाई लाइक करना, शेयर करना और भाई हमें बताना है और हम इसमें कैसे सुधार कर सकते हैं। धन्यवाद आपका।